BNB यानी bujji & bhairava के एपिसोड 2 में हमें देखने को मिला था एक स्पेशल बच्चा जो कि एक स्टोन की मदद से होलोग्राम को बना रहा था। एंड इस स्टोन को जो prabhas ने इस बच्चे से लिया था उसे बहुत सारे लोग बोल रहे हैं कि ये अश्वत्थामा की मणि है, यानी सायरोन रत्न। क्या वाकई में ये अश्वत्थामा का सायरोन रत्न है? अगर वाकई में ये अश्वत्थामा का सायरोन रत्न है तो ये उससे होलोग्राम को कैसे बना पा रहा है? ऐसी बहुत सारे क्वेश्चन उठे हैं इस Prelude को देखने के बाद, जैसे इस बार में सोमरस कैसे बिक रहा है, लाइक ये तो देवता पिया करते थे ना, तो इस एपोकलिप्टिक वर्ल्ड में ये कैसे बिक रही है? यहाँ पर लोग कीड़े क्यों खा रहे हैं? और यहाँ पर यूज होने वाले वाहन यानी ये कार्स और ये बाइक्स चार्ज कैसे होती हैं? लाइक इस वर्ल्ड में सारे नेचुरल रिसोर्सेज खत्म हो गए हैं, तो ये बिना फ्यूल के चलती कैसे हैं, ये कैसे चार्ज होती है? वेल, ऐसी बहुत सारी क्वेश्चंस एंड डिटेल्स हैं जिन्हें आज की वीडियो में हम जानेंगे। तो फिल्मी भाई लोग, स्वागत है आप लोगों का kalki 2898 AD के एक और नई वीडियो में। तो सबसे पहले बात करते हैं इस स्टोन के बारे में जो कि ये बच्चा होलोग्राम बनाने में यूज कर रहा था, लेकिन इसे देखने के बाद बहुत सारे लोग ये बोल रहे थे कि ये अश्वत्थामा की ही मणि है जिसे इस बच्चे ने चुरा लिया होगा और ये यहाँ पर इसे यूज कर रहा है होलोग्राम बनाने के लिए। वेल, वाकई में यह अश्वत्थामा की ही मणि है या फिर कोई और ही गड़बड़ है यहाँ पर? इस क्वेश्चन का आंसर जानने के लिए हमें सबसे पहले सायरोन रत्न को समझना पड़ेगा कि आखिरकार अश्वत्थामा की ये मणि आखिरकार करती क्या है। तो अश्वत्थामा की इस मणि, इस सायरोन रत्न के फीचर हैं। पहला फीचर, जब भी अश्वत्थामा के पास ये मणि होगी तो उन पर कोई भी वेपन काम नहीं करेगा। लाइक किसी भी वेपन से अगर उन पर प्रहार किया जाए तो ये मणि उन्हें बचा लेगी। यही दूसरा, ये उन्हें प्यास से बचाती है। तीसरा, भूख से बचाती है। चौथा, थकने से बचाती है। पांचवा, उन्हें ओल्ड एज होने से बचाती है, लाइक वो कभी बूढ़े ही नहीं होंगे। ऐसा ये सायरन रत्न उन्हें बीमारियों से दूर रखता है। तो सायरन रत्न के इसी फीचर्स के चलते अश्वत्थामा एक तरीके से इमॉर्टल हो गए थे। ये बच्चा यहाँ पर क्वांटम होलोग्राफी प्रोजेक्शन से एक इल्यूजन क्रिएट कर रहा था जिसे लोग समझ ही नहीं पा रहे थे कि ये रियल है या फिर एक होलोग्राम। अब यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि अश्वत्थामा के इस सायरन रत्न का ये भी एक फीचर है, ये कहीं भी मेंशन नहीं है। और अपनी डिवाइन हिस्ट्री के ऊपर जितनी भी कथाएं लिखी गई हैं, यहाँ तक कि महाभारत में भी कहीं भी जिक्र नहीं है कि अश्वत्थामा ने ऐसा कोई इल्यूजन क्रिएट भी किया है अपनी इस मणि के यूज से। ये थ्योरी यहाँ पर जो बन रही है कि ये अश्वत्थामा की मणि को ही यूज कर रहा था इल्यूजन क्रिएट करने में, तो ये यहाँ पर गलत हो जाती है। ये स्टोन, ये मणि वाकई में मिरेकुलस है। It's very hard to say ये बच्चा वाकई में जीनियस है या ये अश्वत्थामा की ही मणि है। It's it's very hard to say. But हाँ, ये जरूर कह सकते हैं कि bhairava ने इस स्टोन को जब इस बच्चे से ले लिया है तो वो इसका यूज जरूर करेगा, जो कि हो सकता है bhairava ने इस स्टोन को अपनी गैजेट के साथ ही सिंक कर लिया है and Bhairava use this stone to confuse raiders, same उसी तरीके से जैसा कि ये बच्चा कर रहा था। Then फिर यहाँ पर हम लोग देख पा रहे होंगे इस बार में bhairava एक ड्रिंक पी रहा है जिस पर लिखा हुआ है सोमा ड्रिंक या फिर सोम ड्रिंक भी इसको बोल सकते हैं। बेसिकली ऐसा बोला जाता है कि सोम रस को देवता पिया करते थे और इंद्र ने भी इसी सोम रस को हाई अमाउंट में पीकर एक डीमन का वध किया था। अब ये सोम है क्या, इसकी पूरी नॉलेज मिलती है हमें ऋग्वेद में। ये एक तरीके का पौधा है जिसे प्रोसेस करके ड्रिंक बनाई जाती है। रिलैक्स गाइस, ये वो ड्रिंक नहीं है। इस पौधे से जो ड्रिंक बनती थी उससे शरीर में एनर्जी आती थी, बट समय के साथ साथ ये पौधा भी विलुप्त सा हो गया। जिसे इस पौधे की नॉलेज थी वो उस नॉलेज को अपनी पीढ़ियों में बांट ही नहीं पाए। एंड इसी वजह से आज के ज़माने में इस पौधे की पहचान करना बहुत ही डिफिकल्ट है। एंड बोला जाता है सोम का ये पौधा आज भी एग्जिस्ट करता है, तो मे भी हो सकता है फ्यूचर में किसी ने इसको आइडेंटिफाई कर लिया होगा एंड लोग इसका फिर यूज करने लगे अपने शरीर को स्वस्थ रखने के लिए। और ये चीज सेंस भी बना रही है बिकॉज यहाँ का एनवायरमेंट ही अब पहले जैसा नहीं रहा और इसमें से सबसे बड़ी समस्या है ऑक्सीजन की। एंड यार इसी बार में मैंने एक सबसे अजीब चीज को नोटिस किया। यहाँ पर देखो लोगों को क्या सर्व किया गया है, ये कीड़े हैं और इन कीड़ों को यहाँ पर भी बेचा जा रहा था और यहाँ पर भी। ये कलयुग है, यहाँ पर इंसान मर्सीलेस होंगे ही। And this is very clear detail कि यहाँ पर एक्चुअली में कलयुग को ऐसा ही होना चाहिए, जहाँ पर फ्रेश खाना नहीं है, फ्रेश फूड्स नहीं है, फ्रेश हवा नहीं है और बाकी की चीजें। अब यहीं पर देखो इस काशी शहर में बहुत सारे टेम्पल्स बने हैं एंड इन्हीं के बीच में बार्स एंड होटल्स भी है। इस Prelude की दोनों एपिसोड में तुम्हें इंसान कहीं भी वर्शिप करता हुआ नहीं दिखाई देगा, सभी होटल एंड बार में एंजॉय करते हुए दिखाई देंगे। nag ashwin ने kalki 2898 AD को वैसा ही दिखाया है जैसा कंप्लीट डिस्क्रिप्शन ऑफ कलयुग का फाउंड किया गया है महाभारत में, मानव स्मृति में, विष्णु स्मृति में एंड वेरियस पुराण्स में। ओके, तो अब बात करते हैं यहाँ पर चलने वाले व्हीकल चार्ज कैसे होते हैं। तो लो भाई लोग, यहाँ पर हमें इसका भी आंसर मिल जाता है। यहाँ पर लिखा हुआ था हाई वोल्टेज, यानी काशी शहर में इलेक्ट्रिसिटी है और ये इलेक्ट्रिसिटी बनती होगी सोलर से। <laughs> रिसोर्सेज नहीं रहे तो क्या, धूप तो है। तो हाँ गाइज, यहाँ पर इसीलिए इलेक्ट्रिक व्हीकल है, ना कि फ्यूल पर चलने वाले व्हीकल। अब बात कर लेते हैं वो छोटी छोटी डिटेल्स जो कि मैंने इन एपिसोड्स में नोटिस की थी। यहाँ पर देखो बहुत सारी जगहों पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा सीताराम, बहुत सारी जगहों पर ओम है, सभी चीजें भारतीय हैं और यहाँ पर शेरा वाली माँ भी लिखा हुआ है। बट देखो वही बात, इतना कुछ दिखा दिया लेकिन कहीं भी वर्शिप करते हुए लोग नहीं दिखाए गए। भगवान की मूर्तियों की जगह यहाँ पर मानस अपनी ही मूर्तियां बनवा रहा है। अब मानस कौन है? मानस का जिक्र यहाँ पर ये रेडर करता है, जिसके लिए स्पेशल पाइनएप्पल्स कार्गो शिप में जा रहे थे।
अब मानस मोस्ट प्रोबेबली ये बंदा हो सकता है जिसे कमांडर बोला जा रहा है एंड इसी कमांडर का स्टैचू यहाँ पर बन रहा है एंड ये मानस kali का ही फॉलोअर है।
तो हाँ, मे बी जो रूल कॉम्प्लेक्स में बनाए गए हैं वो रूल्स फॉलो होते हैं इस पूरे काशी शहर में।
लोगों ने भगवान से दूरी बना ली है और ये सभी अपनी ही मस्ती में है।
सो गाइस, मैंने Prelude को 100 टाइम देख लिया है अभी तक और जितनी बार भी देखता हूँ उतनी बार मुझे मजा आता है। हिंदी डब लाजवाब एंड तेलुगु में prabhas की डब भी काफी अच्छी है, मैंने देखी है। एंड बहुत से लोग ये बोल रहे हैं कि नॉर्थ में ये मूवी इतना कमाल नहीं कर पाएगी बिकॉज ऑफ इसमें prabhas ही हिंदी डब कर रहे हैं अपनी। तो गाइस निराश मत हो, इसको लेकर एक छोटी सी न्यूज़ बाहर निकल कर आई है कि Sharad Kelkar join the team. बाकी एक और न्यूज़ निकल कर आई है कि 7 जून को शायद इसका trailer आ सकता है और आना भी चाहिए क्योंकि अब दिन ही कितने बचे हैं और शायद आज अनाउंसमेंट हो सकती है या फिर मेरे वीडियो आने से पहले हो चुकी हो इसके trailer को लेकर कि हाँ 7 जून को ही ये trailer आ रहा है या फिर उससे आगे या उससे पीछे भी। बाकी यार इतना ही था मेरे पास बताने के लिए। आई होप सो ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। जल्दी मिलते हैं kalki 2898 AD की एक और नई वीडियो के साथ।